मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए history का most important topic लेकर आया हूँ जिसका नाम है गुपता पीरिड दोस्तों यहां से हर बार एक नेक question बनता है अगर आपने इमान दाई से proper इस वीडियो को देख लिया तो आपका एक नंबर बिल्कुल पक्का हो जागा इस बात की guarantee मेरी तो आज अपन पढ़ेंगे चंद्रगुप्त के बारे में चंद्रगुप्त वन के बारे में और समद्रगुप्त के बारे में ओके तो start करते हैं without wasting time देखे दोस्तों पहला point है चंद्रगुप्त वन married to लिच्छावी princess who strengthened his position and enhanced the prestige of the guptas दोस्तों जो चंद्रगुप्त वन है उसने लिच्छावी princess से शादी कर ली थी लिच्छावी princess का नाम था कुमार देवी क्या नाम था कुमार देवी तो जिसकी वजह से चंद्रगुप्त की position में power आ गया और बहुत जाता उनकी enhance हो गई मतलब उनकी prestige उनका सामराज बहुत powerful हो गया okay example ऐसे जैसे कुछ परिवार होते हैं जैसे नंकी मूख के लोग होते है लड़के लोग अब उनना सोचा कि एक ऐसी लड़की मिल जाए शांदार सी जॉब बाली पैसे वाली तो इससे क्या उनका level बढ़ जाएगा उनका माल दाल पार्टी मिल जाएगी तो बस यही काम इनना किया था किसने को महाराजा दी राजा भी कहते थे बहुत important question है सीधा सीधा question आएगा कि who was called as the महाराजा दी राजा तो चंद्रगुप्त वन was called महाराजा दी राजा ओके third point है श्री गुप्त was the founder of the गुपता empire दोस्तो गुपता empire का founder कौन है यह बात भी आपको पता होनी चाहिए यह है अप dynasty इसका answer अगर पता है comment box में एक line में लिखके अपने आपको talented सावित कर दें दोस्तों ठीक है क्योंकि पढ़त रहो तो अच्छे सपड़ो यह मांधाई से answer मांसर दो बढ़िया fourth the gold coin during gupta period was called rupaka क्या बोलते है दोस्तों जो सोने के सिक्के होते थे गुपता period में उनको बोलत क्योंकि दोस्तों important है यह 15 मिर्ट 10 मिर्ट कभी जिन्दी में लोटके नहीं आएंगे ठीक तो पहली बात पहला point है कि समुद्रगप्त was called as the Napoleon of India दोस्तों यह question 50 बार आ चुका है एक बार फिर आ सकता है कि भाया who was called as the Napoleon of India तो समुद्रगप्त को Napoleon of India बोलते थे और यह बात कि किस ने बोली थी Napoleon of India की उपाधी समुद्रगप्त को किस ने दी थी तो उनका नाम था V.A. Smith इस नाम को भी याद रखी आप क्योंकि आ सकता है क्योंकि सबको पता है कि Napoleon of India समुद्रगप्त है लेकिन यह वाली उपाधी दी किस ने थी तो V.A. Smith ने दी थी ओके जिस तरीके स जैसे सरदार अबलब भाई पतेल को गांधी जी ने सरदार की उपाधी दी थी तो इसी तरीके से V.A. Smith ने Napoleon of India की उपाधी समुद्रगप्त को दी थी ओके थर्ड बात देखिए थर्ड पॉइंट क्या है यह है मेग बर्मन दा रूलर ऑफ श्री लंका सेंट अ मिशनरी तो इस कोट फॉर पर्मिशन टू बिल्ट बुद्धिस्ट टेमपल मेग बर्मन भाई यह एक राजा था एक श्री लंका का शासक था बहुत शांदार उस दोस्तो अगर आपने यहां से पढ़ लिया ना तो मैं बतारहूं कहीं कि बुक में जाने के जरुत नहीं है क्योंकि मैंने पतली वाली अरहनत की बुकाती न मनुवर पंडे की ब्लू कलर की 25-26 रूपे की वहां से पूरा कंटेंट लिया है तो आपने यह पढ़ लिया में कौन था, समुद्र गुप्त के कोट में कौन कौन बंदे थे, समझ रहे हो, हर्ष वर्दन के टाइम पर कौन से हो थे, स्कॉलर्स, तो इस तरीके के कोशिन आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए, अभी के लिए समुद्र गुप्त के कोट में, और हरी सेना के अंदर बढ़ा रहा सेना तो याद है राम भगवान जब उधर स्रीलंका जा रहे थे रावर्ड के यहाँ तो क्या कर रहे थे हनुमान जी के पूरी टीम की टीम पत्थर फेक रही थी राम लिख लिख के समुद्र पे है ना तो इतनी बड़ी सेना थी और समुद्र में वो पत्थर फेक फेक के उधर से लंका तक उन्होंने रास्ता बना लिया था है ना रामिश्वरम वाली जगा में और मुझे इस तरीके से मैंने याद कर लिया तो शायद आप भी थोड़ा विजुलाइज कर पा रहे होंगे कि समुद्र में पत्थर फेक फेक कर उन्होंने रास्ता बना लिया था हनुमान की टीम ने हनुमान जी लोगोंने और बहुत बड़ी विशाल सेना थी उस टाइम पून के पास तो बस ऐसे मैंने लिंक कर लिया आपको हेल्प मिलेगी पक्का फिफ्थ देखिए ये है समुद्र गुप्त वॉस गिवन टाइटल अफ कभी राज दोस्तो ये भी बहुत इंपोर्टेंट है कॉशन आएगा कि समुद्र गुप्त को किस चीज का टाइटल दिया गया था दोस्तो उनको बोलते थे कभी राज मैंने ऐसे याद किया से कि दोस्तो समुद्र के अंदर वड़ा रहा है समुद्र है ना और समुद्र कितना गहरा होता है बहुत जादा है ना और कभी राज कभी राज के अंदर वड़ा रहा कभी और जो लोग अपनी कर सकते हैं ठीक है 6 क्या है भाई शिक्स्त है समद्र गुप्थ वॉर्ज ड सन ओफ चंद्रुप्थ 1 यह भाट भी भाई साइब पता Hokuto नीच Explain कि समद्रुप्थ किसका लगा था पता तो है कि नहीं तो यह है चंदरुप्त वन का लड़का था समद्रुप्त अब मैं आपसे कॉशन पूसता हूँ सिंपल सा है बिन्दु सार का बेटा कौन था और बिन्दु सार के बेटे का बेटा कौन था यह बताईए जोटाज़ा कोशन अगर आपने history पढ़ी होगी इसमें क्या हुआ है जो समध्रगुप्त अपना राजा था ना उसके मदब सिक्के में की बनवाई थे उसने तो सिक्कों में उसकी खुद की फोटो थी जो की वीना बजाते हुँ फोटो थी वीना वीना बजा रहा तो कुछ इस्टुमेंट होता समध्रगुप्त दोस्तो इतनी सारी बात मैंने समध्रगुप्त के बारें बताती ध्यान से पढ़ लेना एक भी पॉइंट मिस नहीं होना चाहिए देखो 9 पॉइंट है 9 अगर आपने इमानदाई से कर लिए तो समध्रगुप्त से कौशिन आपका गलत नहीं होगा ओके तो आप क्यों पर डेपेंट है या आप कितने फोकस के जान पढ़ते हैं ठीक है 9 क्या है अलाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन इस दा नेम ऑफ इंस्क्रिप्शन बिलॉंग्स टू समध्रगुप्त दोस्तो अलाबाद में एक मतलब जो पिलर्स बने हुए हैं वहां कुछ चीज बंदे ने बार-बार रिविजन किया है उसके सेलेक्शन के चांसे बढ़ गए हैं तो आप गलत फेमी में मत रहिएगा कि एक बार पढ़ लूँगा मैं या पढ़ लूँगी तो चेंपियन बन जाओंगी ऐसा नहीं होता है दो तीन बार रिवाइस करिए प्लेलिस्ट में डाल लीजिए बार-बार देखिए जब जाके आप चेंपियन बनेंगे है ना तो मेरी बात ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है और आपका सेलेक्शन ज़रूर होगा बी कंसिस्टेंट तुवर्ड़ से गोल एंड नेवर एवर गिवप ओके एंड बाई